Seema food blog में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सब? Welcome to my channel. और आज हम बनाएँगे मसाले वाली भिंडी भरमा। तो भिंडी हमने धो के और इनको अच्छे से सुखा के पानी पोंछ लिया है, गीला नहीं है। और ये बीच में से चीरा काट के जो ज़्यादा बड़ी थी उनमें से दो पीस कर दिए हैं और बीच में से चीरा लगा दिए। तो अभी इसका हम मसाला बनाएँगे। तो इसमें हमने हल्दी डाली है, नमक और अभी इसमें और मसाले डालेंगे। तो ये हमने प्याज और अदरक कद्दूकस करके रखा है उसमें, लाल मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और ये जो कद्दूकस किया है वो सब डाल देंगे। लहसुन, अदरक और प्याज तीनों कद्दूकस किया है, पीसा नहीं है, पीस के क्या है थोड़ा मसाला गीला होता है इसलिए कद्दूकस किया है। तो इसमें है गरम मसाला, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, तीनों मिक्स है एक साथ। और ये सौंफ है, सौंफ मैं ज़रूर डालती हूँ कि सौंफ से बहुत अच्छा टेस्ट आता है सब्ज़ी में। तो मसाले वाली जैसे भरमा बैंगन है, भरमा भिंडी है, भरमा तोरई है या लौकी भरमा, तो ये सब में अच्छा लगता है वो। तो ये मसाले डाल के अभी हम सब मिक्स करेंगे। और इसको अगर पानी में डाल के आपको करना है तो पानी नहीं तो क्या है भिंडी है गीला होता है तो इसको ऐसे ही हम मिलाएंगे क्योंकि प्याज में पानी छोड़ेगी तो मसाला मिल जाता है। तो देखिए मसाला हमारा मिल चुका है और अभी हम भिंडियों में भरेंगे मसाला। तो अभी हम भिंडी ले लेते हैं और भरते हैं इनको। क्या सूखा भिंडी ना ये आप दाल चावल के साथ रोटी से कैसे भी खाओ, बहुत अच्छी लगती है खाने को, सूखा भी खा सकते हैं। और अभी इसमें हम मसाला भर देंगे। इस तरह से चीरा लगाया है और ज़्यादा तो बड़ी होती नहीं है, इनमें थोड़ा थोड़ा मसाला भरा जाता है। हाँ ये थोड़ा दबा के भर देते तो फिर मसाला निकलता नहीं है इस तरह से। ये देखिए, तो इस हिसाब से सब भिंडी भर लेंगे। और आप लोग क्या क्या मसाले डालते हैं बताइए मुझे कमेंट करके, आप लोग कैसे बनाते हैं भरमा भिंडी। तो बस इस हिसाब से हम सब भर लेंगे और ये हमारी भर के तैयार हो जाएंगी। फिर हम इनको इनका तड़का देंगे। तो देखिए ऐसा मसाले की मिर्ची भी बड़ी वाली जो आती है, ज़्यादा तीखा वाला मोटा वाला रहता है मिर्ची, जो ज़्यादा तीखा नहीं रहता है वो, उसको भी ऐसे ही बनाते हैं। उसमें थोड़ा बेसन भी डालते हैं। तो ये देखिए हमारी सब हो गई है। तेल गरम हो चुका है तो इसमें हम हींग डाल देंगे, थोड़ा सा जीरा डालेंगे क्योंकि सौंफ डाला तो ज़्यादा जीरा डालने की ज़रूरत नहीं है, के लिए फ्लेवर के लिए थोड़ा सा जीरा डालेंगे। और फिर हम इसमें भिंडी फ्राई करेंगे।
तो ये हमारा तड़का हो चुका है और भिंडी डाल के इनको हम फ्राई कर लेंगे। और इनको हम ढकेंगे नहीं क्योंकि खुले में ही पकाएँगे। ढकने से क्या है ना, ऐसा लिप लिप हो जाती है, तो इसलिए इसको ढकना नहीं। और ऐसे खुले में इसका ढक्कन बगैर के पकाएँगे ना, फटाफट पक जाती है, इनमें टाइम और एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी होती है। आपको जितना इसको कड़क करना है उतना कर सकते हैं। तो बस सिम पर रखें, मुझसे मुश्किल से पाँच मिनट लगता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इनको पकने में। और ढकने से क्या है, भाप से ना इनका लिबलिबाटापन आ जाता है, वो नहीं अच्छा लगता है, फिर वो पकती भी नहीं है भिंडी, अलग अलग नहीं होती है। तो इस हिसाब से हम इनको ऐसे ही खुले में पकाएंगे। और देखिए थोड़ी देर में ये हमारी पक के तैयार हो जाती है। और इनके इसके साथ आप किसी से भी खा सकते हैं इसको। दाल चावल से ज़्यादा अच्छा लगता है कि दाल चावल हो और नहीं है कुछ तो भिंडी की सब्ज़ी ऐसी कुरकुरी बना के और दाल चावल से खा लो, पराठे से। ये देखिए मेरी तैयार हो चुकी है। ये देखो एक एक भिंडी हो गई एक, क्योंकि ढक ढकते तो ये ऐसा नहीं बनती है, इसलिए नहीं ढका है मैंने। तो ये हमारी रेडी हो चुकी भिंडी की सब्ज़ी। तो इसके साथ हमने बनाए हैं पराठे, तो पराठों का नहीं शेयर किया है। तो भिंडी की सब्ज़ी आप लोग कैसे बनाते हैं बताइए। मेरे वीडियो पे नए हैं तो लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो देखिए हमारी तैयार हो गई है भिंडी की सब्ज़ी। पूरी पराठा जिससे भी खाना है आप खा सकते हैं, आपकी चॉइस के ऊपर है। ये देखिए, तो मिलते हैं आपको नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।